Hello friends, welcome back to our channel education and learning point. दोस्तों, ये आज का हमारा टेस्ट नंबर 11 है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न है हमारा, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद केंद्र को राज्यपाल की सिफारिश पर राज्य प्रशासन को अपने अंतर्गत लेने की शक्ति देता है? भारतीय संविधान की निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद केंद्र को राज्यपाल की सिफारिश पर राज्य प्रशासन को अपने अंतर्गत लेने की शक्ति देता है? A article 105, B article 124, C article 356, D article 243, E उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो हमारा इसका उत्तर होगा वो क्या होगा? आर्टिकल 356, ऑप्शन सी हमारा सही है। आर्टिकल 356 के अंतर्गत क्या आता है? इसके अंतर्गत आता है राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता, राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता हो जाने की दशा में उपबंध, यह आता है हमारा आर्टिकल 356 के अंतर्गत। और जो आर्टिकल 105 है ये किस, इसके अंतर्गत क्या आता है? इसमें आता है संसद के सदनों की तथा उनके सदस्यों और समितियों की शक्तियां तथा विशेष, विशेषाधिकार, यह आता है हमारा आर्टिकल 105 के अंतर्गत। संसद के सदनों की तथा उनके सदस्यों और समितियां की समितियों की शक्तियां और विशेषाधिकार, यह आता है हमारा आर्टिकल 105 के अंतर्गत। और जो हमारा आर्टिकल 124 है इसके अंतर्गत क्या आता है? आर्टिकल 124 के अंतर्गत आता है उच्चतम न्यायालय की स्थापना, गठन, यानी कि उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना या गठन, यह आता है हमारा आर्टिकल 124 के अंतर्गत। और आर्टिकल 243 के अंतर्गत क्या आता है हमारा? परिभाषाएं, परिभाषाएं यानी कि डेफिनेशन, और डेफिनेशन किसकी? ये पंचायतों से संबंधित है, पंचायतों से संबंधित है आर्टिकल 243। चलिए अगला, इसका जो उत्तर था हमारा वो था आर्टिकल 356, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 2, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द, ये शब्दों नहीं है यहाँ शब्द है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उस परिदृश्य का सबसे अच्छा वर्णन करता है जिसमें एक अर्थव्यवस्था एक ही समय में मुद्रास्फीति और वास्तविक उत्पादन में गिरावट दोनों का सामना करती है? ए मुद्रास्फीति जनित मंदी, बी अपस्फीति, सी रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन, डी मंदी, ई उपरोक्त में से कोई नहीं। जो इसका उत्तर होगा वो क्या होगा हमारा? ऑप्शन ए मुद्रास्फीति जनित मंदी, ऑप्शन ए हमारा सही है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 3, भारत के राष्ट्रपति को किसके लिए महाभियोग द्वारा पद से हटाया जा सकता है? भारत के राष्ट्रपति को किसके लिए महाभियोग द्वारा पद से हटाया जाता है? ए संविधान का उल्लंघन, बी कोई आपराधिक अपराध, सी मन की अस्वस्थता, डी नैतिक पतन, ई इनमें से कोई नहीं। जो हमारा इसका उत्तर होगा वो क्या होगा? राष्ट्रपति को उसके पद से महाभियोग द्वारा किस उससे हटाया जाएगा, किस लिए? ऑप्शन ए संविधान का उल्लंघन करने पर राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने के लिए महाभियोग द्वारा उसे हटाया जा सकता है। और ये किसके अंतर्गत आता है? महाभियोग द्वारा राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जाना, ये आता है हमारा आर्टिकल, आर्टिकल 61 के अंतर्गत।
राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा उसके पद से हटाया जाना, आर्टिकल 61। चलिए अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या चार है। निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत ने जून 2020 में एक दूसरे के बेस तक पहुँचने के लिए एक ऐतिहासिक डिफेंस पैक्ट पर हस्ताक्षर किए? A Australia, B Israel, C Mongolia, D Taiwan, E इनमें से कोई नहीं। जो हमारा इसका उत्तर होगा वो क्या होगा? Option A Australia. Option A हमारा सही है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या पाँच। भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किसका जनसंख्या घनत्व शासित प्रदेशों में सबसे कम था? भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किसका जनसंख्या घनत्व केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे कम था? इसका जो उत्तर हो, इसका जो ऑप्शन है, ऑप्शन ए अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, बी दादर और नागर हवेली, सी लक्षद्वीप, डी पुदुचेरी, ई इनमें से कोई नहीं। जो हमारा केंद्र शासित प्रदेश है वो कौन सा है? इसका जो उत्तर है वो क्या रहेगा? ऑप्शन ए अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। ऑप्शन ए हमारा सही है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या छः। बधावन नामक स्थान पर एक प्रमुख बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? बधावन नामक स्थान पर एक प्रमुख बंदरगाह किस राज्य में स्थित है, यानी कि पोर्ट किस राज्य में स्थित है? A Andhra Pradesh, B Odisha, C Maharashtra, D Gujarat, E इनमें से कोई नहीं। जो इसका उत्तर होगा वो क्या होगा हमारा? ऑप्शन ऑप्शन सी महाराष्ट्र। ये बधावन नाम का जो बंदरगाह स्थान है वहाँ पर एक प्रमुख बंदरगाह है, कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में। ऑप्शन सी हमारा सही है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या सात। माफ कीजिएगा, ये एक प्रश्न दो बार दे दिया गया है। इसका जो उत्तर था वो है महाराष्ट्र। बधावन नामक स्थान पर एक प्रमुख बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न है हमारा, जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत का दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है? A Rajasthan, B Madhya Pradesh, C Paschim Bengal, D Maharashtra और ई इनमें से कोई नहीं। जो हमारा उत्तर होगा इसका वो क्या होगा? ऑप्शन डी महाराष्ट्र। जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का राज्य भारत का सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है? वो हमारा महाराष्ट्र, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या नौ। निम्नलिखित में से कौन सी संकीर्ण ट्यूबिंग का उपयोग करके पौधों को पानी देने की तकनीक है जो सीधे पौधों के आधार पर पानी पहुंचाती है? निम्नलिखित में से कौन सी संकीर्ण ट्यूबिंग का उपयोग करके पौधों को पानी देने की तकनीक है जो सीधे पौधे के आधार पर पानी पहुंचाती है? ए उप सिंचाई, बी स्टेप खेती, सी ड्रिप सिंचाई, डी छिड़काव सिंचाई और ई जो है इसका ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं। जो हमारा इसका उत्तर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन सी ड्रिप सिंचाई।
अगला प्रश्न है हमारा, प्रश्न संख्या दस। मो स्कूल की शुरुआत किस राज्य में की? मो स्कूल की शुरुआत किस राज्य ने की? A Madhya Pradesh, B Uttar Pradesh, C Maharashtra, D Odisha. जो इसका उत्तर होगा वो क्या होगा हमारा? Option D, Odisha. मो स्कूल की शुरुआत किस राज्य ने की? ओडिशा ने। अच्छा, ये कब की गई? ये की गई है, मो स्कूल की शुरुआत की गई चौदह नवंबर चौदह नवंबर दो हज़ार सत्रह दो हज़ार सत्रह में इसकी शुरुआत की गई चिल्ड्रंस डे के अवसर पर, चिल्ड्रंस डे के, चिल्ड्रंस डे के अवसर पर की गई है इसकी शुरुआत। और ये किसने शुरुआत की? ओडिशा के जो मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक जी, नवीन पटनायक, नवीन पटनायक ओडिशा के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने इस अभियान की शुरुआत की मो स्कूल की। और जो उड़िया में जो स्कूल का अर्थ होता है, मो स्कूल का जो जो अर्थ है वो क्या है, इसका मतलब क्या होता है, वो मो का यानी माई स्कूल, मो का अर्थ है माई, माई स्कूल। ये हो गया हमारा मो स्कूल, ये हो गया। चलिए, इसका जो उत्तर है हमारा ओडिशा। इसका जो शुरुआत हुई थी चौदह नवंबर 2017 में, कहाँ पर? ओडिशा में। वहाँ के सीएम जो थे नवीन पटनायक जी हैं, उन्होंने ही इसकी शुरुआत की थी। और इसका उद्देश्य क्या है, इसका जो ये जो मो स्कूल है इसका उद्देश्य है हमारा पूर्व छात्रों और उनकी मातृ संस्था और सरकारी या सरकारी सहायता प्राप्त स्कूल के आसपास के समुदाय को एक साथ लाने की एक अनूठी पहल है। ये हमारे मो यानी कि एक शब्द में कहें तो इन संस्थानों को, ये जैसे कि हमारे हो गए पूर्व जो पहले के जो छात्र होंगे उनकी मातृ संस्था और सरकारी या सरकारी सहायता प्राप्त स्कूल के जो आसपास के समुदाय हैं वो उन सभी को एक साथ लाने की ये एक अनूठी पहल है। यानी कि एक शब्द में कहें तो इन संस्थानों को ज़मीनी स्तर पर अधिक प्रभावशाली बनाना है। इन संस्थानों को ज़मीनी स्तर पर, ज़मीनी स्तर पर अधिक प्रभावशाली बनाना, तो ये इसकी, इसका जो ये इसका मोटिव था। चलिए अगला प्रश्न है, इसका जो उत्तर है ऑप्शन डी ओडिशा। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या ग्यारह, किस राज्य में पंजाबी भाषा को एक से लेकर दसवीं कक्षा तक अनिवार्य कर दिया गया है? किस राज्य में पंजाबी भाषा को एक से लेकर दसवीं कक्षा तक अनिवार्य कर दिया गया है? A Haryana, B Uttar Pradesh, C Madhya Pradesh, D Punjab. जो हमारा उत्तर होगा इसका एक आ, किस राज्य में पंजाबी भाषा को एक से लेकर दसवीं कक्षा तक अनिवार्य कर दिया गया है? A Haryana, B Uttar Pradesh, C Madhya Pradesh, D Punjab. जो इसका उत्तर होगा हमारा क्या होगा? ऑप्शन डी, पंजाब। पंजाब में एक से लेकर दसवीं कक्षा तक पंजाबी भाषा को अनिवार्य बना दिया गया है। पंजाब में एक से लेकर कक्षा दस तक पंजाबी विषय पढ़ना बहुत अनिवार्य है और अनिवार्य विषय घोषित कर दिया गया इवन। और जो सरकारी वहाँ पर क्या है कि जो सरकारी दफ्तर हैं, जो जैसे कि जिनमें जो गवर्नमेंट ऑफिस है, उसमें भी पंजाबी भाषा को अनिवार्य कर दिया गया है। वहाँ के जो सीएम हैं चरण चरणजीत सिंह जी चन्नी, चरण चरण सिंह चन्नी, चरण सिंह जीत चरणजीत सिंह चन्नी, इन्होंने ये कहा है कि इस कानून का उल्लंघन करने वालों पर, स्कूलों पर, इस कानून का उल्लंघन करने वालों स्कूलों पर दो लाख का जुर्माना, दो लाख का जुर्माना तक लगाया जाएगा और राज्य के सभी बोर्डों के ऊपर पंजाबी भाषा में लिखा जाना भी अनिवार्य कर दिया है इन्होंने, चरणजीत सिंह चन्नी जी ने। और इसमें क्या है, उच्च शिक्षा एवं भाषा मंत्री जो है वहाँ के प्रगट सिंह, उच्च शिक्षा एवं भाषा मंत्री पंजाब के हैं प्रगट सिंह, इन्होंने विधानसभा में पंजाबी भाषा से संबंधित दो अहम बिल पारित करवाए थे पंजाबी भाषा से संबंधित। जो पहला बिल था हमारा वो क्या था, पंजाबी और अन्य भाषाएं शिक्षा संशोधन बिल 2021। इसमें क्या कहा है, इसमें कहा, इसमें है पारित होने से अब इसमें क्या है कि अब राज्य भर में स्कूलों में पहली से दसवीं कक्षा तक सभी विद्यार्थियों को पंजाबी विषय अनिवार्य तौर पर पढ़ना होगा। ये हो गया हमारा पहला बिल। और जो दूसरा बिल है, दूसरा बिल क्या है हमारा, पंजाब राज्य भाषा संशोधन बिल 2021, पंजाब राज्य भाषा संशोधन दो, बिल 2021, जिसके अंदर सरकारी कामकाज पंजाबी भाषा में ना करने वाले अधिकारी कर्मचारी के विरुद्ध, कर्मचारियों के विरुद्ध सजा के अलावा जुर्माना का भी प्रावधान है। ये हमारा ये संशोधन बिल ये दूसरा है 2021। चलिए, इसका जो उत्तर था वो था हमारा ऑप्शन डी पंजाब। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 12, किसमें से किस आ, किस एक वर्ष में जहांगीर की मृत्यु हुई? इसमें से किस एक वर्ष में जहांगीर की मृत्यु हुई? ए 1675, बी 1627, सी 1559, डी 1557। जो इसका उत्तर है हमारा क्या होगा? ऑप्शन जहांगीर की मृत्यु ऑप्शन बी 1627 में। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 13, कौन सा अनुच्छेद 35 वर्ष की आयु को भारत के राष्ट्रपति पद के लिए पात्रता मानदंड में से एक घोषित करता है? कौन सा अनुच्छेद 35 वर्ष की आयु को भारत के राष्ट्रपति पद के लिए पात्रता मानदंड में से एक घोषित करता है? इसका जो उत्तर है वो क्या है हमारा? ऑप्शन ए आर्टिकल 58 हमारा सही है। आर्टिकल 58 क्या कहता है हमारा? आर्टिकल 58 कहता है राष्ट्रपति निर्वाचन होने के लिए अर्हताएं, यानी राष्ट्रपति जो निर्वाचन होगा उसके लिए अर्हताएं, निर्वाचन के लिए अर्हताएं, अर्हताएं यानी कि किसकी? राष्ट्रपति के निर्वाचन की अर्हताएं। ये हो गया हमारा आर्टिकल 58। और जो हमारा आर्टिकल 56 है इसके अंतर्गत क्या आता है? इसके अंतर्गत आता है हमारा राष्ट्रपति की पदावधि, पदावधि किसकी? राष्ट्रपति की। ये आता है हमारा आर्टिकल 56 में। और जो हमारा आर्टिकल 62 है इसके अंतर्गत क्या आता है? आर्टिकल 62 में आता है हमारा राष्ट्रपति के पद में रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन करने का समय और आकस्मिक रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति की पदावधि। ये आ गया, आ गया हमारा आर्टिकल 62 में। एक बार फिर से बता दूं मैं आपको, इसके अंतर्गत है आर्टिकल बासठ के अंतर्गत है राष्ट्रपति के पद में रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन करने का समय और आकस्मिक रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति की पदावधि। यह आता है हमारा आर्टिकल 62 के अंतर्गत। और आर्टिकल 60 जो है हमारा इसके अंतर्गत क्या आता है? इसके अंतर्गत आता है हमारा राष्ट्रपति द्वारा शपथ प्रतिज्ञान, यानी राष्ट्रपति द्वारा शपथ प्रतिज्ञान, शपथ, यह आता हमारा आर्टिकल 60 में। चलिए अगला प्रश्न है, इसका जो उत्तर था वो था हमारा आर्टिकल 58 ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 14, speaking truth to power my alternative view नामक पुस्तक किसके, पुस्तक इसके लेखों का एक संग्रह है। Speaking truth to power my alternative view नामक पुस्तक इसके लेखों का एक संग्रह है। A Yashwant Sinha, B Mani Shankar Aiyar, C P Chidambaram, D Arun Shourie, E इनमें से कोई नहीं। जो इसका उत्तर होगा हमारा क्या होगा? Option C P Chidambaram. Speaking truth to power my alternative view नामक पुस्तक इसके लेखकों का एक संग्रह है, पी चिदम्बरम, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 15, फिलामेंट के जीवन काल को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गैस बल्बों में भरी जाती है? फिलामेंट के जीवन को, जीवन काल को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गैस बल्बों में भरी जाती है? A carbon dioxide, B nitrogen, C ozone, D oxygen, E इनमें से कोई नहीं। जो हमारा इसका उत्तर होगा वो क्या होगा? Option B nitrogen, option B हमारा सही है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 16, इवन ये 15 है। निम्नलिखित में से किस नदी, निम्नलिखित में से किस नदी का उल्लेख वैदिक साहित्य में वितस्ता के रूप में किया जाता है? वैदिक साहित्य में वितस्ता का, वितस्ता के रूप में उल्लेख किया गया किस नदी का? A Chenab, B Beas, C Jhelum, D Ravi. जो इसका उत्तर होगा हमारा क्या होगा? Option A Chenab, option A हमारा सही है, चिनाब। चलिए अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 17, नाइट्रेट एस्टर का उपयोग किसके निर्माण में किया जाता है? नाइट, नाइट्रेट एस्टर का उपयोग किसके निर्माण में किया जाता है? ए कीटनाशक, बी खाद, सी विस्फोटक, डी साबुन और ई इनमें से कोई नहीं। जो हमारा इसका उत्तर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन ऑप्शन हमारा इसका क्या है? इसका ऑप्शन सी विस्फोटक, नाइट्रेट एस्टर का उपयोग क्या रहेगा? ऑप्शन सी। दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा एक मिसप्रिंट हो गया है, हाँ ये वाला। निम्नलिखित में से किस नदी का उल्लेख वैदिक साहित्य में वितस्ता के रूप में किया गया, किया जाता है? A Chenab, B Beas, C Jhelum, D Ravi. जो इसका उत्तर हमारा था वो चिनाब नहीं था, माफ़ कीजिएगा, यहाँ पर है झेलम। ऑप्शन सी हमारा सही है, वितस्ता नदी के नाम से, वितस्ता नदी के नाम से ऑप्शन सी हमारा सही है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या इसका सत्रह का जो हमारा उत्तर था वो था विस्फोटक। नाइट्रेट एस्टर का उपयोग किसके निर्माण में किया जाता है? ऑप्शन सी विस्फोटक हमारा सही उत्तर है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या अठारह, जयपुर में हवा महल निम्नलिखित में से किस राजा द्वारा बनवाया गया था? जयपुर में हवा महल निम्नलिखित में से किस राजा द्वारा बनवाया गया था? A Sawai Man Singh, B Sawai Pratap Singh, C Sawai Madho Singh, C Sawai Jai Singh, E इनमें से कोई नहीं। जो हमारा इसका उत्तर होगा वो क्या होगा? Option B Sawai Pratap Singh, option B हमारा सही है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या उन्नीस, भारतीय खाद्य निगम एफसीआई की स्थापना खाद्य निगम अधिनियम के तहत की गई। एफसीआई यानी food corporation of India, food corporation corporation of India, ये हो गया हमारा एफसीआई। एफसीआई भारतीय खाद्य निगम की स्थापना खाद्य निगम अधिनियम के तहत की गई। ए उन्नीस सौ पैंसठ, बी उन्नीस सौ तिरसठ, सी उन्नीस सौ सड़सठ और डी उन्नीस सौ बासठ और ई इनमें से कोई नहीं। जो हमारा इसका उत्तर होगा क्या होगा? इसका उत्तर है हमारा इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। भारतीय खाद्य निगम एफसीआई की स्थापना खाद्य निगम अधिनियम के तहत की गई। ये अधिनियम पूछ रहे हैं किस अधिनियम के तहत इसकी स्थापना हुई थी, ये है इसमें इनमें से कोई नहीं। अच्छा, जो एफसीआई जो है हमारा, एफसीआई जो हमारा ये एक संवैधानिक निकाय है, यानी कि संवैधानिक निकाय है ये हमारा, जिसे भारतीय खाद्य निगम अधिनियम उन्नीस सौ चौंसठ के तहत के तहत वर्ष 1965 में स्थापित किया गया था। चौंसठ के तहत वर्ष 1965 में स्थापित किया गया था एफसीआई को। चलिए, इसका जो उत्तर है हमारा क्या है? इनमें से कोई नहीं। अधिनियम अगर पूछ रहे हैं तो उन्नीस सौ चौंसठ और वर्ष पूछ रहे हैं तो है उन्नीस सौ पैंसठ। किस वर्ष में स्थाप स्थापना हुई? उन्नीस सौ पैंसठ। और किस अधिनियम के तहत किस वर्ष में हुई? तो अधिनियम रहेगा हमारा उन्नीस सौ चौंसठ अधिनियम के तहत वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी इसकी स्थापना। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या बीस, निम्नलिखित में से कौन सी नदी सिंधु नदी के सबसे बड़ी सहायक नदी है? निम्नलिखित में से कौन सी नदी सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है? A Sutlej, B Chenab, C Ravi, D Beas, E इनमें से कोई नहीं। जो हमारा इसका उत्तर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन बी, चिनाब। चलिए अगला प्रश्न है हमारा, प्रश्न संख्या बीसी होगा ये, और ये हमारी आज की श्रृंखला का अंतिम प्रश्न होगा। तो शुरुआत करते हैं। राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस भोपाल गैस त्रासदी में अपनी जान गंवाने वाले लोगों की याद में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस भोपाल गैस त्रासदी में अपनी जान गंवाने वाले लोगों की याद में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। ए पंद्रह जुलाई, बी तेईस अक्टूबर, सी छः नवंबर, डी दो दिसंबर, ई इनमें से कोई नहीं। जो हमारा इसका उत्तर होगा क्या होगा? ऑप्शन डी दो दिसंबर हमारा सही उत्तर है। और जो दो ये जो दो दिसंबर है इसको भोपाल गैस त्रासदी का जो राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस है इसके रूप में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। अच्छा, ये जो हुआ था ये भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? ये हुई थी हमारी तीन दिसंबर, तीन, तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में। ये हुई थी तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में। और भोपाल इसमें जो कौन सी एक कंपनी थी, वो जो जिस कंपनी में ये रिसाव हो गया था वो कंपनी थी हमारी यूनियन कार्बाइड की कीटनाशक संयंत्र से जहरीली गैस का रिसाव हुआ। यूनियन कार्बाइड कीटनाशक संयंत्र जो था वहाँ से जहरीली गैस का रिसाव हुआ था। वो जो जहरीली गैस थी वो कौन सी थी? वो हमारी थी मिथेल आइसो मिथाइल आइसोसाइनाइड। ये हमारी भोपाल गैस त्रासदी में जो गैस का रिसाव हुआ था वो थी हमारी मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस। इसके चलते वहाँ पर लाखों लाखों लोगों की जान चली गई थी। तो ये हुआ था हमारा तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को। कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनाइड। और जो प्रतिवर्ष इसका राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस मनाया जाता है वो मनाया जाता है हमारा दो दिसंबर को। तो दोस्तों आज के हमारे प्रश्नों की श्रृंखला यहीं पर समाप्त होती है। आप हमें Telegram, YouTube, Instagram, Facebook page पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिससे भविष्य में आने वाले जो भी नोटिफिकेशंस हैं आप तक पहुंच सकें। तो मिलते हैं अपनी अगली श्रृंखला में, तब तक के लिए नमस्कार।